हेलो दोस्तों, Tech Mewadi यूट्यूब चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज फिर हम लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त, यानी कि अगर आप डेयरी से हैं या फिर आप बिजनेस करना चाह रहे हैं या फिर आप एक बड़े जॉइंट फैमिली से हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ये है पाँच एचपी की आटा चक्की, जिसमें आप मसाले भी पीस सकते हैं, अनाज भी पीस सकते हैं। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आज हमारे साथ में हैं हरिओम मशीनरी से राजेंद्र जी। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते सर।
आप बहुत टाइम से आप हमारे चैनल पर वापस आए हैं, तो एक बार हमारे जो भी साथीगण हैं उनको परिचय दे दीजिए आपका।
जी दोस्तों, मेरा नाम राजेंद्र कुमार चौबीसा है। मैं प्रॉपर उदयपुर राजस्थान के निवासी हूँ। मेरा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट राजकोट गुजरात है और दूसरा ब्रांच उदयपुर भिंडर में स्थित है।
अच्छा, तो बताइए कि आज आप इस मशीन के बारे में क्या स्पेशल दिखाने वाले हैं और क्या है इसकी बेसिक जानकारी दे दीजिए सबसे पहले।
जी बिल्कुल सर, एक हमने क्या है अभी कोरोना महामारी को और सबको ध्यान में रखते हुए एक ऐसा मशीन तैयार किया है जो किसानों के लिए और डेयरी डेयरी फार्मिंग हो गया है, छोटे मोटा रोजगार जो करना चाहें, जिनके पास सिंगल फेस लाइट अवेलेबल है और थ्री फेस इनको नहीं मिल पा रहा है, उनके लिए हमने बहुत ही अच्छा शानदार मशीन निकाला है और प्रोडक्शन भी इसका काफ़ी अच्छा निकलता है। इसकी सारी जानकारी अपन इस वीडियो में देखेंगे।
अच्छा, तो अब आप बताइए कि इस चक्के में हम किन किन की पिसाई कर सकते हैं?
जी सर, इसमें हर प्रकार का अनाज हो गया, जैसे गेहूं हो गया, मक्का हो गया, जौ, ज्वार, बाजरी, चावल, ये सारे अनाज हो जाएंगे। मसाले में हल्दी हो गया, मिर्ची हो गया, धनिया हो जाएगा, ये जितने भी सारे मसाले हैं और इसमें तेल वाले मसाले इसमें नहीं होंगे, बाकी सारे मसाले इसमें हो जाएंगे आसानी से।
यानी तेली मसाले छोड़ के सारा।
हाँ हाँ जी बिल्कुल सर।
अब अपन बात करते हैं कि एक घंटे का कितना प्रोडक्शन दे सकते हैं पिसाई और जो दलिया होता है उसके हिसाब की।
अगर अपन दलहन की बात करें, कोई भी दलिया निकालना है तो दलिया इसमें बहुत निकलता है, दो सौ ढाई सौ किलो आराम से इसकी कैपेसिटी है, दो सौ ढाई सौ किलो एक घंटे में निकाल देता है। और पिसाई की बात करें, जैसे अनाज कोई सा भी हो गया, कुछ उसकी क्वालिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है, चालीस पैंतालीस किलो ये पर आवर दे देता है।
अच्छा, तो दलिया भी मतलब डिपेंड करता है किस चीज का निकल रहा है, जैसे जौ का निकल रहे हैं, गेहूं का निकल रहे हैं, मक्का का निकल रहा है, उसको डिपेंड करता है।
हाँ बिल, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ उसके डिपेंड, बिल्कुल सर बिल्कुल।
अच्छा, मैक्सिमम जो है वो 200 किलो तक।
दो सौ किलो, किलो एवरेज रहता ही है इसका।
अच्छा, तो अब आप बताइए कि ये जो चक्की है इसमें जो मोटर लगी हुई है उसकी कैपेसिटी कितनी है और उसके बाद में पावर कंजप्शन कितना है एक घंटे का।
जी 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 सर, ये जो अभी हमारा जो मोटर है आईएसओ मार्क का है और दूसरा जो फाइव स्टार रेटिंग का है और बिल्कुल पावर सेवर मोटर रहता है, बिजली भी बहुत ही कम लेता है, तीन साढ़े तीन यूनिट पर आवर्स रहता है इसका। और पर आवर्स जो कैपेसिटी इसका है, अनाज की बात करें तो चालीस पैंतालीस किलो रहेगा और दलहन की बात करें तो दो सौ से ऊपर रहता है। जी
अब अपन बात करते हैं यहाँ पर जो चैम्बर दिखाई दे रहा है इसमें कुछ अलग ही चैम्बर दिखाई दे रहा है, जैसे ये चार जगह से खोलना पड़ता है और तो इस चैम्बर में मतलब क्या खासियत है ये?
जी सर। जी जी सर, ये चैम्बर जो साइज़ जो है इसकी बारह इंटू छः साइज इंच का चैम्बर रहता है और चैम्बर भी हेवी वाला है, ऐसा नहीं कि बहुत सारा जो हल्का चैम्बर होता है तो सिंगल डोर होता है उसे खोल के भी कर सकते हैं।
हम्म।
इसका क्या हेवी होने की वजह से हमने इसका लोक चार लोक दिया है, ताकि बाकी एक ही लोक रहता है, हो सकता है बाई चांस खराब हो जाए किसी कारण की वजह से, तो इसके चार है तो इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है।
हम्म। अच्छा, तो ये चैम्बर है वो किससे बना हुआ है?
ये सर जो अंदर जो दांती रहता है इसका सी ए कास्टिंग आयरन होता है उसका दांती रहता है, और जो कटर जो रहता है अंदर का वो प्योर एसएस का रहता है सर।
अच्छा, और ऊपर का जो पूरी बॉडी है वो?
जी सर, बॉडी मशीन का जो है वो एसएस बॉडी है।
अच्छा, और इसके बाद में अपन यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ अलग ही सिस्टम दिखाई दे रहा है, ये क्या यहाँ पर काम आता है?
हाँ जी। जी ये सर अनाज सेटिंग का जो नोब है, इसमें जब भी आपको रेगुलेटर जो आप ये रहता है, ये अनाज को सेट करना होता है एम्पियर के हिसाब से।
अब आप ये बताइए कि ये जो मशीन है इसकी यानी कि हाइट कितनी है और विड्थ कितनी है और उसके बाद में वेट कितना है अगर कोई भी ट्रांसपोर्ट में जरिए ले जाए तो?
जी बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल अगर किसी भी ट्रांसपोर्ट की बात करें और ले जाने की बात करें तो ज़्यादा हाइट भी नहीं रहता है इसका, पैंतालीस इंची इसका हाइट होता है, पैंतालीस इंटू बाईस, बाईस इंची इसका चौड़ाई हो गया, और जो लंबाई है इसका वो चौबीस इंची रहता है सर।
हम्म। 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 अच्छा, और उसके बाद में वेट की बात करें तो?
जी। और इसका वेट रहेगा सर 200 किलो वेट रहता है इसका।
अच्छा, 200 किलो वेट रहता है।
हाँ, क्योंकि जो ट्रांसपोर्ट वाला जैसे इसका जो एवरेज जो रहता है ना वेट जो है वो डेढ़ सौ ही होता है, पर इसका लंबाई चौड़ाई का अनुपात निकाल के ट्रांसपोर्ट वाले जो करते हैं ना उसमें 200 किलो का वेट वो करते हैं।
अच्छा अच्छा, अब अपन यहाँ पर बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी इसका यूज करता है तो उसके माइंड में यही चलता है कि यानी कि कितने एम्पियर पे चलेगी, यानी कि कितना लोड लेगा, और इसके साथ में आप इसके साथ में क्या-क्या मतलब सुविधा दे रहे हैं?
जी जी बिल्कुल सर, हमने उसके बिल्कुल बिल्कुल सर, उसके लिए हमने मशीन के अंदर एक डिजिटल स्टार्टर दिया है, जिसके अंदर आपको वोल्टेज भी दिखाई देगा, मशीन कितना लोड आ रहा है आपके घर में और कितना एम्पियर ले रही है मशीन। एम्पियर के हिसाब से आपको मशीन को सेट करना पड़ेगा, है ना। इसको 12 से 15 एम्पियर पर आपको सेट करना होता है। ग्रीन कलर का जो स्विच दिया है उसको मशीन को स्टार्ट करने के लिए, और जो रेड कलर का है वो मशीन को ऑफ करने के लिए, बंद करने के लिए दिया जाता है। और इसमें हम पूरा इसका कनेक्शन भी साथ में करके ही देते हैं, आपको अलग से किसी को कनेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है। इसको डायरेक्ट प्लग में लगा के और ऑन ही करना होता है, बाकी और उसमें कुछ भी नहीं करना है आपके लिए। जी सर, इसके साथ में हम एक पावर केबल देते हैं जो 16 एम्पियर का होता है, उसके लिए आपको 16 एम्पियर का जो बोर्ड होता है वो ही यूज़ में करना पड़ेगा। और इसके लिए घर में अर्थिंग होना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि ये जो मशीन है आप कमर्शियल यूज़ में लेने वाले हो, इसलिए घर में अर्थिंग होना बहुत ही ज़रूरी होता है।
तो सर अब आप बताइए कि इस मशीन के साथ में आप और क्या-क्या दे रहे हैं एसेसरीज में?
जी सर, एसेसरीज में हम सात जाली साथ में देते हैं, एक ब्रश आता है, लेगी आएगा, और नीचे जो अनाज लेने का जो कंटेनर होता है वो और एक एक्स्ट्रा होपर देते हैं जिसमें मसाले पिसे होते हैं।
अच्छा तो आप यहाँ पर जो जालियां हैं, सात जाली, उसका थोड़ा सा डिटेल बता दीजिए कि मतलब कौन सी जाली किसके लिए उपयोग में होती है।
जी जी बिल्कुल सर, इसमें सात जाली आता है। जो एक नंबर का जाली होता है, बिल्कुल जैसे मैदा निकालना है, मैदे की तरह आटा हो जाता है, बिल्कुल बारीक होता है, एक नंबर उसके लिए आता है। दो नंबर नॉर्मल आटे के लिए रहता है और तीन नंबर जो बड़ा आटा रहता है, मक्का का आटा हो गया, बेसन हो गया, उसके लिए रहता है। चार नंबर और पाँच नंबर चूरमा और बाटी के लिए रहता है और बड़ा आटा जिसको निकालना है उसके लिए रहता है। और छः नंबर सात नंबर जो जाली रहता है वो दलिए के लिए काम में लिया जाता है। छोटा बड़ा जिसका जैसा चाहिए वैसा उसमें निकल जाता है आराम से।
अच्छा, तो कई सारे मतलब जो लोग होते हैं उनके क्या थोड़े सवाल रहते हैं कि क्या हमें सात नंबर के अलावा भी जाली चाहिए तो वो भी मिलती है क्या?
बिल्कुल सर, अगर किसी को सात नंबर के अलावा जैसे ढाई नंबर जो हमने अलग से बनाया है, दो और तीन के बीच का जाली जिसको कोई कोई जो एरिया वाइज अनाज चलता है, ढाई नंबर का खाते हैं, बड़ा अनाज खाते हैं, उसके लिए ढाई नंबर का भी बनाया गया है। किसी को दलिया और बड़ा चाहिए होता है तो आठ नंबर नौ नंबर का जाली भी अलग से मिल जाता है।
और एक चीज और रहेगी अपनी की, यानी कि ये हुपर है उसमें कितना अनाज आ सकता है?
जी ऊपर में सर पंद्रह से सत्रह किलो अनाज एक बार में आ जाता है, क्योंकि उसका साइज और ये नीचे जो बर्तन दिख रहा है इसका साइज सेम रहता है।
हम्म। यहाँ सत्रह किलो अनाज डाला तो सत्रह किलो आटा आएगा इसमें।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो सर अब बात आती है यहाँ पर वारंटी की, तो इसकी क्या वारंटी देते हैं आप?
सर इसका एक साल का वारंटी रहता है मोटर का, और चैम्बर का लाइफ टाइम रहता है।
लाइफ टाइम, यानी कि जब तक जिएंगे तब तक।
हाँ, उसमें कुछ इसका जो शर्तें होती है उसके लिए रहता है सर। उसमें अगर लोहे का टुकड़ा चला गया, कोई पत्थर चला गया, या सिक्का गिर गया, स्क्रू वगैरह कुछ गिर जाता है, उसकी वजह से कोई फॉल्ट आता है तो उसमें वारंटी में नहीं गिना जाता है।
अच्छा, तो अब अपन बात कर लेते हैं कीमत की, क्या कीमत चुकानी पड़ेगी हमें?
जी सर, मशीन की कीमत की बात करें तो पैंतालीस हज़ार रुपये का मशीन ये पड़ेगा आपको। जीएसटी इसमें इंक्लूड है, ट्रांसपोर्टेशन एक्स्ट्रा रहेगा।
अच्छा, और खरीदने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें?
जी सर। सर खरीदने के लिए रहता है, आपको खरीदना है मशीन अगर हमसे तो उसके लिए आपका अपना जो भी एड्रेस हमें व्हाट्सअप करना होता है और हमारे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दे रखे हैं उन पे संपर्क करेंगे तो आपको पूरी जानकारी भी मिल जाएगी और कैसे खरीदना है वो पूरा आपको डिटेल में बता दिया जाएगा।
अच्छा अच्छा, बहुत अच्छी जानकारी दी है राजेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Sir thank thank you sir.
जय Siyaram, जय सियाराम, जय सियाराम।
जय सिया राम सर, जय सिया राम, जय सिया राम सर।
साथियों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और लाइक करना। साथ में अगर आपके कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो इस चक्की के बारे में तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाना, साथ में ही बेल आइकन को जरूर दबाना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।